हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक और नए आईपीओ के बारे में जो 24 से 26 मई के बीच में आपको खुलता हुआ देखने को मिलेगा, Aether Industries IPO, एक स्पेशलिटी केमिकल्स की कंपनी जो आपको मार्केट में आती हुई देखने को मिल रही है। तो किस प्रकार की कंपनी है, क्या पैसा लगाना चाहिए, कंप्लीट डिटेल्स मिलेगी आपको, कौन सी डेट को आता हुआ देखने को मिलने वाला है, कंपनी ने प्राइस बैंड क्या रखा है, प्लस इंपॉर्टेंट बात रिव्यू क्या होगा, यानी इसमें अप्लाई करना है, अवॉइड करना है, इसके ऊपर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। क्या पैसा बना के जाएगी, यानी क्या ग्रे मार्केट में कुछ हलचल है, सब कुछ आपको इस छोटे से वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। So friends, Aether Industries Limited IPO की शुरुआत होती हुई देखने को मिलने वाली है। 24 मई से 26 मई के बीच में ये आईपीओ जो है, जो इशू है वो ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करें कंपनी के बारे में, तो कंपनी अभी फ़िलहाल ही आपको देखने को मिलेगा, ओपन होती हुई देखने को मिली थी। 2013 में देखिए कंपनी की शुरुआत होती हुई देखने को मिली। Aether Industries लिमिटेड क्या है, मैन्युफैक्चरर है स्पेशलिटी केमिकल्स का। और याद रखिएगा कंपनी सोल मैन्युफैक्चरर है पूरे इंडिया में, यानी अकेली ऐसी मैन्युफैक्चरर है कुछ केमिकल्स के अंदर, जो केमिकल्स आते हैं, जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मेथोएक्साइल जो फिनॉल बोलते हैं, तो यहाँ पे आपको कंपनी का काम होता हुआ देखने को मिलता है एमएमबीसी में, टी टू ई में, यहाँ पे O T B M B N में। और यहाँ पे कंपनी का दोस्तों जो काम है वो इन इन आ, कह सकते हैं स्पेशलिटी केमिकल्स में है जो सिर्फ अकेले ये बनाते हैं, उसके अलावा कोई नहीं बनाते हैं। यहाँ पे जिस प्रकार के दोस्तों यहाँ पे केमिकल्स बनते हैं वो सिर्फ Aether Industries बनाते हुए देखने को मिलते हैं पूरे इंडिया के अंदर। अब कंपनी के जो बिजनेस मॉडल है वो आपको समझना पड़ेगा। कंपनी के बेसिकली तीन बिजनेस मॉडल्स है। तीन बिजनेस मॉडल्स कौन-कौन से? सबसे पहला काम दोस्तों जो कंपनी का है वो है large scale manufacturing. Large scale manufacturing करते हैं ये इंटरमीडिएट्स और स्पेशलिटी केमिकल्स का। दूसरा इनका क्रैम्स का है। क्रैम्स मतलब contract research and manufacturing services. इसमें क्या होता है, basically R and D important होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और कंपनी के पास आर एन डी जो है वो अच्छा है। और तीसरा जो दोस्तों जिनका काम है वो है कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग, एक कॉन्ट्रैक्ट लेके मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं। तो तीन टाइप के बिजनेस मॉडल्स है। सबसे पहली बात तो क्या, कंपनी आपको लार्ज स्केल में काम करती हुई देखने को मिलती है इंटरमीडिएट्स और स्पेशलिटी केमिकल्स का। लार्ज स्केल में कौन कौन से आ गए जो ये सिर्फ खुद बनाते हैं, उसमें लार्ज स्केल। दूसरा क्रैम्स में यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च होता है और उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज ये चालू करते हैं बनाना। और तीसरा कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग। तो तीन बेसिक बिजनेस मॉडल्स है यहाँ पर जो आपको कंपनी काम करती हुई देखने को मिलती है। कंपनी के पास दोस्तों दो मैन्युफैक्चरिंग साइट्स भी है। कौन कौन सी दो है, एक तो सचिन है गुजरात सूरत के अंदर जो गुजरात में है, और दूसरी दोस्तों जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो इनके पास करीबन 3500 स्क्वायर मीटर फैसिलिटी है जो जिसमें आर एन डी सर्विसेज आती है और हाइड्रोजिनेशन फैसिलिटीज़ और पायलट प्लांट इनको यहाँ पे कवर मिलता है, जिसमें आपको यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती है रफली 10,500 स्क्वायर मीटर्स में।
और उसमें इनकी जो यहाँ पे इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो करीबन 6096 मैट्रिक टन पर ईयर की है, जो करीबन तीन बिल्डिंग्स और 16 प्रोडक्शन स्ट्रीम्स में बटी हुई है 30 सितंबर 2021 तक। तो ये कंपनी के पास मैन्युफैक्चरिंग साइट्स है। अब आगे बात करें तो कंपनी के बारे में और पोर्टफोलियो के बारे में कंपनी की बात कर लेते हैं। तो कंपनी के पास करीबन 25 प्रोडक्ट्स है जो यहाँ पे सोल्ड करती हुई देखने को मिलती है करीबन चौंतीस ग्लोबल कंपनीज को, 18 कंट्रीज के अंदर, करीबन एक सौ चौपन डोमेस्टिक कंपनीज को भी। और याद रखिएगा कंपनी लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है four M E P, T two E, N O D G, H E E P products के वर्ल्ड बाय वॉल्यूम के अंदर। तो लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है वर्ल्ड के अंदर by in terms of volume. तो ये आप समझिए कि कंपनी खास तो है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब बात करते हैं देखिए इस कंपनी की कुछ स्ट्रेंथ के बारे में, आखिर कंपनी की स्ट्रेंथ क्या है। तो सबसे पहली बात तो क्या है, कंपनी के पास जो पोर्टफोलियो है वो मार्केट लीडिंग प्रोडक्ट्स का है और डिफरेंशिएटेड है, अलग-अलग भी है प्लस मार्केट लीडिंग प्रोडक्ट्स का भी है। जैसे मैंने कहा था आर एन डी के बारे में, तो कंपनी की जो आर एन डी सर्विसेज है यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जो पूरा यहाँ पे आप कह सकते हैं कंपनी का फोकस है वो काफ़ी बढ़िया है। कोर कॉम्पिटेंसी है केमिस्ट्री में भी और टेक्नोलॉजी में भी। लॉन्ग स्टैंडिंग रिलेशनशिप है इनकी कस्टमर बेस के साथ। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो बिजनेस मॉडल है, जो large manufacturing, CRAMS, contract manufacturing में, उसमें भी काफ़ी सिनर्जीज है। कंपनी का फोकस किस पे आता है? कंपनी का फोकस है सिर्फ क्वालिटी पे, एनवायरनमेंट पे, हेल्थ पे और सेफ्टी पे, यानी Q E H S. Q E H S कहते हैं फ्रेंड्स कि अगर इन कंपनीज के पास ये हो तो, तो वो कंपनीज बढ़िया होती है। क्यू ई एच एस मतलब quality, environment, health and safety, ये चारों अगर कंपनी के पास हो तो बहुत बढ़िया होता है, वो चारों इनके पास है। कंपनी के पास लगातार अगर आप देखेंगे फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे, लेकिन स्ट्रांग है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्लस कंपनी के जो प्रमोटर्स है वो एक्सपीरियंसेबल है और जो सीनियर मैनेजमेंट है उनके पास एक एक्सटेंसिव डोमेन नॉलेज है। तो कंपनी के पास कह सकते हैं कि ओवरऑल फुल कैपेसिटी में अगर आप हर चीज़ देखेंगे तो बढ़िया नज़र आती है, कोई दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आती है। अब बात करते हैं फाइनेंशियल्स के ऊपर। सो फ्रेंड्स, कंपनी का फाइनेंशियल समझिए किस प्रकार का है। 31 मार्च 2019 को कंपनी के पास करीबन 2066 की मिलियन की एसेट्स थी, 2032 मिलियन का आपको देखने को मिलेगा कंपनी का रेवेन्यू था, जो अभी आपको देखने को मिलेगा 31 मार्च 2021 तक करीबन 4537 मिलियन का, यानी कंपनी का बिजनेस तो डेफिनेटली आपको ग्रोथ दिखा रहा है। जो 233 मिलियन का प्रॉफिट था वो 711 मिलियन में कन्वर्ट हो गया। इसका मतलब क्या है, मैं तीन लगातार देखिए तीन तीन साल के कंपेरिजन क्यों कर रहा हूँ, इंपॉर्टेंट बात क्या है कि कंपनी ग्रोथ दिखानी चाहिए, क्योंकि कंपनी 2013 में इनकॉर्पोरेट हुई है, तो याद रखिएगा फाइनेंशियल्स जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइनेंशियल्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, because company हाल ही में लिस्ट आपको ओपन भी होती हुई देखने को मिली है और अब बात यहाँ पर लिस्टिंग की हम कर रहे हैं। सो जो फाइनेंशियल्स नज़र आते हैं I think वो बहुत सही दिखते हैं, इन टर्म्स ऑफ अगर आप कुछ भी ले लीजिए, भले वो कोविड का सिनेरियो, वहाँ पर भी कंपनी का लगातार ग्रोथ होता हुआ देखने को मिला है और लगातार कंपनी बढ़ रही है, ये साफ-साफ नजर आ रहा है। अब 31 मार्च 2020 और 31 मार्च 2021 की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 3373 मिलियन का जो यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू था वो 4493 मिलियन पे आता हुआ देखने को मिल गया और करीबन जो 482 मिलियन का यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट था वो करीबन 829 मिलियन, यानी close to double. So company growth दिखा रही है, कंपनी का स्ट्रॉन्ग जो फाइनेंशियल्स है वो साफ-साफ नजर आ रहे हैं, इसमें कोई भी दोहराए नहीं है। अब बात करते हैं आखिर कंपनी इशू क्यों लेके आ रही है। कंपनी दोस्तों जो इशू लेके आ रही है वो क्यों ला रही है, सबसे पहले तो ये जो पूरा फ्रेश इशू होगा। पहला तो बात है कि कंपनी को प्री पेमेंट या फिर प्री पेमेंट करना है कुछ सर्टेन आउटस्टैंडिंग बोरोइंग्स का। कंपनी को फंडिंग चाहिए अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए और कुछ फंडिंग वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट जो एसेट लाइबिलिटीज के लिए होगी उसके लिए चाहिए। तो इसके लिए कंपनी ने कहा है, एक कंपनी स्पेसिफिक बात कही है कि उनको प्रपोज ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट के अंदर पैसा लगाना है, इसीलिए कंपनी इशू लेके आ रही है। अब बात कर लेते हैं चलिए इशू के बारे में, आखिर इशू किस प्रकार का है। तो 24 से 26 मई के बीच में ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा, दस रुपए के फेस वैल्यू के साथ आ रही है। अब बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट प्राइस बैंड। अब याद रखिएगा सिक्स फोर्टी टू रुपीज़ का प्राइस बैंड है। अब हमारे मार्केट में अगर आप देखेंगे थोड़े दिन पहले ही या फिर कहूँ एक, एक थोड़ा साल पहले, एक साल पहले ही एक कंपनी आई थी clean science, same to same company है, सेम टू सेम कारोबार है और वो आपको आती हुई देखने को मिली थी। अब वो भी प्राइस बैंड थोड़ा सा महंगा लेके आई थी, बट उस समय मार्केट एक बूम पे था, आप समझिए। तो ये जो आईपीओ आता हुआ देखने को मिल रहा है छः सौ बयालीस रुपये का प्राइस बैंड थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, वैल्यूएशंस थोड़े से ज़्यादा मांगते हुए देखने को मिल रहा है। एंड I think जो वैल्यूएशन ज़्यादा मांग रहे हैं वो एक दिक्कत वाली बात हो सकती है। कंपनी अनडाउटेडली बहुत स्ट्रॉन्ग नजर आती है, वापस से कह रहा हूँ, बट एक वैल्यूएशंस वाली बात दिक्कत आ जाती है। तेईस शेयर्स आपको मिलते हुए देखने को मिलेंगे। जो इशू है वो 808 करोड़ का है टोटल, जिसमें से 627 करोड़ का फ्रेश इशू और बाकी का O F S one eighty one crore का। बुक बिल टाइप का इशू है, B S C N S E दोनों पे लिस्ट होगा। यहाँ पे आपको जो शेयर्स है वो तो मिलते हुए देखने को मिलेंगे। कंपनी के प्रमोटर्स के पास अभी 96.97% की होल्डिंग है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है कि अप्लाई करना है अवॉइड करना है। So company long term perspective के साथ अगर बात करता हूँ तो बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि इनके प्रमोटर्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो प्रमोटर्स है वो है अश्विन जयंतीलाल देसाई, पूर्णिमा अश्विन देसाई, रोहन अश्विन देसाई, डॉक्टर अमन अश्विन देसाई। ये आपको दोस्तों कंपनी के प्रमोटर्स देखने को मिलते हैं। कंपनी के कह सकता हूँ देखिए स्ट्रॉन्ग बाय बैक कह सकते हैं फाइनेंशियल्स बहुत स्ट्रॉन्ग नजर आ रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसमें कोई दौरा नहीं कि कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत बढ़िया है। लेकिन ये दिक्कत आती है कि जो प्राइस बैंड लेके आ रही है छः सौ बयालीस रुपये का, ये थोड़ा सा जस्टिफिकेशन देने में ख़राब है। जिसकी ग्रे मार्केट चल रही है वो सिर्फ एक रुपये चल रही है, यानी ग्रे मार्केट में भी कोई उत्साह नहीं है, एक रुपये का मतलब ज़्यादा नहीं होता है। सो अगर आपको लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से लगाना है तो डेफिनेटली मैं सलाह दूंगा कि अप्लाई करके चलिए, लेकिन शॉर्ट टर्म में लिस्टिंग गेन के लिए लगाना है तो बहुत मुश्किल लिस्टिंग गेन लगता है। मार्केट को सुधरना पड़ेगा और मार्केट में जिस प्रकार का भी वॉलेटिलिटी है, उतार चढ़ाव चल रहा है, मार्केट मुश्किल से मुझे लगता है कि देखिए आपको जब ये आईपीओ आता हुआ देखने को मिले तो बहुत बढ़ जाए। तो उस हिसाब से तो मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर यहाँ पे आईपीओ लिस्टिंग के बाद लेना होता है तो डेफिनेटली बाइंग के बारे में विचार कर सकते हैं, लेकिन साथ साथ लगा के चले तो वो थोड़ा सा मुझे दिक्कत वाली बात नजर आती है। तो मेरी सलाह तो यही है कि लिस्टिंग गेन के लिए अवॉइड करें, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए हंड्रेड परसेंट अप्लाई करके चले। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या यहाँ पर ओपिनियन है आईपीओ को लेकर जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.